नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा आज तैंतालीस हजार होंगे शामिल। Jharkhand के तैंतालीस हजार दो सौ तिहत्तर प्रशिक्षित सहायक अध्यापक पारा शिक्षक रविवार को पहली आकलन परीक्षा में शामिल होंगे। इनमें पहली से पाँचवीं के प्रशिक्षित छत्तीस हजार छः सौ सतासी पारा शिक्षक, जबकि विषय के शिक्षक के लिए छठी से सातवीं के पैंसठ सौ छियासी पारा शिक्षक परीक्षा देंगे। भाषा के लिए सात सौ तैंतीस, विज्ञान के लिए पच्चीस सौ उनचालीस और सामाजिक विज्ञान विषय के लिए तैंतीस सौ चौदह पारा शिक्षक आकलन परीक्षा देंगे। बता दें, परीक्षा में पास होने वाले प्रशिक्षित सहायक अध्यापक टेट पास पारा शिक्षकों के समकक्ष हो जाएंगे और उनके मानदेय में दस प्रतिशत वृद्धि की जाएगी। यह बढ़ोतरी वर्तमान मानदेय में नहीं है, बल्कि जनवरी 2022 में बढ़ाए गए चालीस के अनुसार दस फीसदी होगी। वहीं सफल नहीं होने वाले पारा शिक्षक को तीन और मौका मिलेगा। गिरिडीह में ताजिया जुलूस दौरान दो पक्षों में जमकर चली लाठी। Jharkhand के गिरिडीह में मुहर्रम के दौरान ताजिया जुलूस और अखाड़ा निकालने को लेकर एक ही समुदाय के दो पक्ष आपस में भिड़ गए। इस दौरान दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर जमकर लाठियां और तलवार बाजी और पथराव भी किया। इस घटना में एक दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए हैं। वहीं स्थिति को नियंत्रण करने के लिए पुलिस को बल प्रयोग करना पड़ा। यह पूरा मामला गिरिडीह जिले के तीसरी थाना क्षेत्र के पलमरुआ गांव की है। दोनों पक्ष के घायलों को इलाज के लिए तीसरी समुदाय स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां सभी का इलाज किया गया है। बताया जा रहा है कि शनिवार को तीसरी थाना इलाके के अड़सार गांव के लोग तजिया लेकर पलमरुआ गांव की ओर आए थे, जहां पर पलमरुआ गांव के राजा नगर के लोग पहले से अखाड़ा लगाए हुए थे। इसी दौरान किसी बात को लेकर अड़सार और पलमरुआ राजा नगर के लोग भिड़ गए। Cm Hemant ने मृतकों के आश्रितों को दो लाख और घायलों को एक लाख देने का किया ऐलान। बेरमो अनुमंडल के पेटरवार थाना क्षेत्र स्थित खेतको गांव में मुहर्रम जुलूस के दौरान हुए हादसे पर सीएम Hemant सोरेन ने दुख जताया है। साथ ही सरकार ने मृतकों के आश्रितों को दो लाख और घायलों को एक लाख का मुआवजा देने का ऐलान किया है। इसके अलावा आश्रितों को पारिवारिक लाभ और प्रधानमंत्री आवास भी दिया जाएगा। इसकी जानकारी बेरमो के विधायक कुमार जयमंगल सिंह ने दी है। घटना में हताहत हुए परिवारों को हर संभव मदद पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। पेटरवार थाना प्रभारी सहित बेरमो अनुमंडल के कई थानों के पुलिस पदाधिकारी दल बल के साथ गांव में कैंप किए हुए हैं। घटना के बाद पूरे गांव में मातम का माहौल है।
बेरमो मुहर्रम पर बड़ा हादसा, चार लोगों की मौत। बोकारो के बेरमो अनुमंडल के पेटरवार थाना क्षेत्र अंतर्गत खेतको में ताजिया जुलूस के क्रम में बड़ा हादसा हो गया है। ताजिया उठाने के दौरान ग्यारह हजार वोल्ट के हाई टेंशन तार में सटने से चार लोगों की मौत हो गई। वहीं घटना में आठ लोग गंभीर रूप से झुलस गए हैं। घायलों में एक की हालात अति गंभीर है। घटना के बाद मौके पर अफरा तफरी मच गई। घटना के बाद सभी घायलों को आनन फानन में बोकारो थर्मल स्थित डीवीसी के अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने प्राथमिक इलाज के बाद सभी को बोकारो रेफर कर दिया है। वहीं अस्पताल में एम्बुलेंस नहीं रहने की वजह से घायलों के स्वजन ने जमकर हंगामा किया, जिसके बाद सभी अपने अपने साधन से बोकारो बीजीएच पहुंचे। यहां सभी का इलाज चल रहा है, जिसमें एक की हालात चिंताजनक बनी हुई है। Jharkhand में आउटसोर्सिंग पर कार्यरत कर्मियों की होगी गणना। Jharkhand में विभिन्न विभागों में आउटसोर्सिंग पर काम कर रहे कर्मियों की गणना की जाएगी, लेकिन अब तक कई विभागों की ओर से सरकार को सूचना उपलब्ध नहीं कराई गई। इस पर मुख्य सचिव ने नाराजगी जताते हुए तत्काल सूचना उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। बता दें, राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में आउटसोर्सिंग पर कार्यरत कर्मियों की संख्या का आकलन करने में राज्य सरकार जुटी हुई है। इस संदर्भ में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने सभी विभागों से कई बार जानकारी मांगी है, लेकिन कई विभागों की ओर से अब तक जानकारी नहीं उपलब्ध कराई गई। इस पर मुख्य सचिव ने नाराजगी जताई है। मुख्य सचिव ने सभी अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव और सचिव को लिखे गए पत्र के अनुसार वित्त विभाग द्वारा इन विभागों को कई बार पत्राचार और स्मारित भी किया गया। इसके बावजूद राज्य सरकार के कई विभागों ने अब तक आउटसोर्सिंग पर कार्यरत कर्मियों के बारे में जानकारी उपलब्ध नहीं कराई है। पंचायत प्रतिनिधियों के मानदेय व टीएडीए के लिए 10 करोड़ जारी। Jharkhand में पंचायत प्रतिनिधियों के मानदेय भुगतान और टीएडीए के लिए दिशा निर्देश जारी हुआ है। पंचायती राज निदेशालय Jharkhand ने इस संबंध में सभी जिलों के डीडीसी को लेटर जारी किया है। इसमें बताया गया है कि पंचायतों के निर्वाचित जनप्रतिनिधियों का मानदेय, दैनिक भत्ता और यात्रा भत्ता का भुगतान करने के लिए तेरह करोड़ रुपए दिए गए। उपवांटन की राशि चौबीस जिलों के लिए दस करोड़ तिरसठ लाख छियासी हज़ार रुपये है। वहीं इस राशि का उपयोग वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए किया जाना है। पंचायती राज निदेशालय के अनुसार मानदेय और अन्य भत्ते की निकासी के व्ययन पदाधिकारी डीडीसी होंगे। डीडीसी जिला परिषद के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष मानदेय की निकासी करेंगे। वहीं निर्धारित प्रावधान और फॉर्मेट के आधार पर प्रखंड विकास पदाधिकारी, प्रमुख, उप प्रमुख तथा मुखिया, उप मुखिया को मानदेय की निकासी के लिए जिम्मेदार बनाया गया है। आवंटित राशि खर्च नहीं होने की स्थिति में शेष राशि मार्च 2024 के पहले सप्ताह तक पंचायती राज विभाग Jharkhand को वापस करनी होगी।
नकल करते पकड़े जाने पर जाना होगा जेल। प्रतियोगिता परीक्षा में नकल करके सरकारी नौकरी पाने वाले सावधान हो जाए। Jharkhand सरकार इसकी रोकथाम के लिए कड़ा कानून बना रही है, जिसके तहत प्रश्न पत्र लीक करने में पकड़े जाने पर न केवल 10 साल तक की सजा होगी, बल्कि एक करोड़ तक का अर्थदंड भी भुगतना पड़ सकता है। इसके अलावा परीक्षाओं में नकल करने पर दोषी पाए जाने पर संबंधित विद्यार्थी को तीन वर्ष तक की सजा और एक लाख रुपए का अर्थदंड के साथ अलग से दो साल की परीक्षाओं में शामिल होने पर प्रतिबंध का प्रावधान किया जा रहा है। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा अधिनियम 2023 के नाम से जाना जाने वाला बिल पर कैबिनेट की मंजूरी मिल चुकी है। इसे विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान ही सदन में पेश करने की तैयारी है। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने परीक्षा माफिया पर अंकुश लगाने के लिए सरकार द्वारा उठाए जा रहे इस कदम की सराहना करते हुए कहा है कि Jharkhand देश के लिए रोल मॉडल साबित होगा। Ranchi के बावन हजार छात्रों की छात्रवृत्ति लटकी। छात्रों को छात्रवृत्ति देने के लिए विभाग के पास पैसा नहीं है। Ranchi जिले के बावन हजार एस सी एस टी अल्पसंख्यक और पिछड़ी जाति के छात्र छात्राओं को मिलने वाली पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति की राशि पैसे के अभाव में लटक गई है। बता दें, जिले के अस्सी हजार छात्र छात्राओं को इस योजना की राशि भुगतान हो चुका है। इसके लिए एक सौ बत्तीस करोड़ रुपए राशि छात्रों के खातों में आवंटित की जा चुकी है, लेकिन बावन हजार छात्र छात्राओं की छात्रवृत्ति पैसे के इंतजार में लटकी हुई है। राज्य में कमजोर मानसून को लेकर कृषि मंत्री ने जताई चिंता। Jharkhand में कमजोर पड़ते मानसून को लेकर किसानों की चिंता बढ़ गई है। इसी को लेकर कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने समीक्षा बैठक की। इस बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जिले के जिला कृषि पदाधिकारी भी जुड़े। इसमें जिलों में कम वर्षपात, खरीफ फसलों के आच्छादन एवं वैकल्पिक फसल योजना को लेकर चर्चा हुई। इस बैठक के दौरान कृषि मंत्री ने सभी जिला कृषि पदाधिकारी को तीन दिनों के अंदर आच्छादन और वैकल्पिक योजना की पूरी रिपोर्ट मुख्यालय भेजने का निर्देश दिया है। सीडीपीओ के लिए आवेदन प्रक्रिया जारी। Jharkhand में सीडीपीओ यानी कि बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के चौंसठ पद पर नियुक्ति के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 16 अगस्त है, जबकि 18 अगस्त तक उम्मीदवार फीस जमा कर सकते हैं। परीक्षा कब होगी, आयोग ने फिलहाल इसकी घोषणा नहीं की है, लेकिन अगर आप आवेदन से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी लेना चाहते हैं तो आयोग के हेल्पलाइन नंबर पर सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक कॉल कर सकते हैं। बता दें, आवेदन शुल्क की बात करें तो आरक्षित वर्ग के लोगों के लिए छः सौ रुपये, वहीं एससी और एसटी के लिए एक सौ पचास रुपये रखा गया है। धन्यवाद।